ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है गुड़ लग टिप्स में दोस्वों ब्रेक से पहले हमने छह राशियों की बात की थी चलिए अभी किला आगे बढ़ते हों चान लेता है तुला आप रिच्छक और धनू राशिवालों को दिन कैसा रहने वाला है आज का दिन जो है वापको सक्सिस दिलाने वाला रहेंगा तरक्की उनप्ति दिलाने वाला रहेंगा अफर्स तो करना ही होगा आपको इसमें कोई दुराई नहीं है नया वाहन खरीदने का आज मन बन सकता है और ध्यान रखिएगा किसी भी बात को पूरी तरीके से समझे बगेर उस पर कोई भी अपनी ओर से टिका टिपनी मत कीजेगा आपनी ओर से कोई वादा मत कीजेगा आज के दिन की सफलता के लिए किसी मंदिर में घी का दाना विश्य कीजिएगा देन अच्छा बॉस रहेंगा अगली स्टुराशी वोस्ति कोरालि व्रुदे घिकूलद मत करिएगा आज के दिन के सफलता के लिए को पनीर अवश्य खिलाएगा यदि आप कुछ फाइनशिल क्राइसिस में से गुजर रहे हैं मान लीजी यह सब के लिए है जरूरी नहीं किसी एक राशी खिली बड़ा ही अच्छा उपाय है कि शक्रवार के दिन यदि आपके शहर प्राइब कोवे हो तो वहां जाकर आप कुछ भी या तो घर से आप बिलकुल गारी खीर बना के ले जाईए पनीर तो सेकिंडों में चट कर जातें बड़े से बड़ा फाइनेंशल लॉस जदी है आपको फाइनेंशल लॉस दूर होते हैं धन कमाने के रास्ते खुल जाते प्रैक्टिकल मेरा खुद का अनुभाव की आवाव उपाय है इसलिए मैं आपको शेर करूँ अगली जो राशी हो है धनु राशी धनु राशी वाले जो हमारे दर्शक है आज आपका दिन अच्छा है इसका पूरा फाइदा उठाईएगा और कारे में सफलता आज आपको तीन राशी के तरह बढ़ने से पहले एक दर्शक हमेर साथ जुड़ी है आरती जी है भीलवारा से जो कि अपने हजबन राम अवतार जी के लिए जानना चाहती है राम अवतार जी की तारीक है 261 1966 और जन्म का समय है रात का एक बचकर 15 मिनट का आरती जी आपका बहुत-ब बिजनेस करते हैं कोई नाम दुकान का हा एस से नाम है उनका स्टार्ट आया उनके बिजनेस का नाम एच ऐस एस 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 फॉर शाम हाँ अच्छा और यह इनका 26 की रात का जनम है पत्चिस की रात का और 26 की सुबह है ठीक है देखो बिटा आरती आपके हजबन की जनम को केतु की माधिशा चल रही थी मई 2009 से मई 2009 से और यह खतम होने वाली अभी पासा दस दिन में तीन मई 2016 को केतु जो है वो साप काल सर्फ दोश है आपके पती की जनम कुली में जिनके कारण इनके केरियर में बहुत ज्यादा फ्लक्टुशन देखने को मिल सकता है तो पैसों के घर में केतु बैठा हुआ केतु साप की पूछ है तेड़ा चलता है तो केतु की माधिशा चल रही थी जिसके कारण इनको इतना ज्यादा फ्लक्टुशन पिछले कुस सालों में देखने को मिला अब 20 साल की शुक्र की माधिशा शुरू हो जाएगी अगले महीने से और पिल्वडा में किसी खेजड़ी के पेड़ के नीचे एक बार मंगल शनी की सान्ती करा लीजी और आने वाला समय बहुत अच्छा है चंतानी की जिए एक परना रतन इनको पहना के रखिएगा एमरेल जिसको बोलते हो नाम चेंज कर लीजिए इनको जो नाम सूट करता है वो M पे करता है दुकान का नाम यदि माँ पे हो M पे हो तो वो उनको ज़्यादा देगा पंड़ी जी अभी के लिए एक और दर्शक हमार साथ जुड़ी है शीगंगा नगर से मायना है जो कि अपने पुत्र विरेंद्र के लिए जानना चाहती है विरेंद्र की जन्म की तारीक है 26.8.1970 में उनके जन्म का समय है अपना सवाल पूछे आप पंदे जी रादे कृष्णा, जैशी रादे कृष्णा बिटा, पंदे जी मैं अपने बेटे के बारे मैं अनाईटी कर रहा है कुरू ठेटर से, आच्छा बात बड़ी बड़ी बढ़ी, तो जैसे मेनत कर रहा है, उसके एक पोइंट से कुछ प्रेसे रह जाता है, पेड़ा चलने वाला हर काम में रुकावट लाने वाला एक एक दो दो नंबर से रिजल्ट को नेगिटिव कर देने वाला तो यह राहू के कारण इस तरीके से इस बच्ची की लाइफ में फ्लक्च्वेशन देखने को मिल रहा है राहू की मादिशा इसको खतम होगी संदोज रतेका रविवार के दिन गुमेद रतना वश्य पेना दीजिए दूसरी जो समस्या है दो समस्या है वो आप घर पे कर सकती है बच्चे को करने की ज़रत नहीं है इसके कुणली में जो है गुरू नीच का है घर में केले का पौधा रखे और केले के पौधा के समक्ष रोज दस वर्षते कम की जो कन्या हैं उनको हर शुकरवार को कुछ ना कुछ गिफ्ट देना आपके बच्चे के नाम से कुछ भी गिफ्ट दे सकते हैं कभी खाने का कभी स्टेशनरी आइटम तो 27 शुकरवार आपको यह करना है निशित और पे आपके बच्चे की सफलता के उट जान लेता है कि मकर कुमब और मीन राशवाले जार तक क्या करें और क्या ना करें अपने दिन को सफल बनाने के लिए करें वो काघच पर नोट करके करें काघच को हाथ में लेकर करें अपने काम के पती कन्सेंट्रेट होकर करें समर्पर रहें आज आपके जो उच्छनी कारी भी है वह आप की बातों से सही मत होगी कारे में सुधार होगा आज के दिन सफलता के लिए गुड का सेवन करके घर से निकलेगा दिन अच्छा कुछ देगा अंतिम जो राशी वह मीन राशी मीन राशी वाली जो हमारे दर्शक है आज आप इस बात पर जरूरी तोर पे ध्यान देखिए आपको कब क्या कहना है और कब बिल्कुल चुप रहना है आज का गुड लग टिप क्या कुछ खास लेकरा है आप सभी के लिए दोस्तों यह कल्यूग है और अभी आज का जो दौर है उसमें काम की भागदोड बहुत हो गई है वर्क प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया टार्गेट ओरेंटेड जो मिल रहे हैं कि वही आप इतना टा उससे जो इनसान है वो डिप्रेशन का पिशिन बढ़ जाता है और वो जो डिप्रेशन है कई बार इतना बढ़ जाता है कि जो इनसान है जो डिप्रेशन से पेडित है वो कुछ समय के लिए अपनी सुद बुद खो बैखता है कुछ लोग डिप्रेशन के कारण पागलपन का शिकार हो जाते हैं और कुछ लोग आत्भत्या कर लेते हैं क्या होता है जब आप टीवी पे सुनते हैं कि छोटे-छोटे बच्चे सुसाइट कर रहे हैं वाट इस दा रीजन तो कुछ लोग होते हैं जो प्रेशर को इजली हैंडल कर लेते हैं और कुछ लोग उसको हैंडल नहीं कर पाते हैं और जो हैंडल नहीं कर पाते हैं वो डिप्रेशन का शिकार बन जाते हैं तो यदि आप यह आपके परिवार का कोई सदस्ट से डिप्रेशन जैसी बिमारी से प्रेडि थे तो आज मैं आपको एक मंत्र बता रहा हूँ आप लिख लिजे आपके TV स्किन पर मंत्र आ रहा है बहुत सरल सा मंत्र है ओम लक्ष्मी कांतम नमाहा ओम लक्ष्मी कांतम नमाहा भवान विश्णु का मंत्र है ओम लक्ष्मी कांतम नमाहा प्रति दिन सुबह नित समय भी करना है निशित तोर पे ऐसा करने से जो मानसिक अवसाद है वो खत्म होगा डिप्रेशन जो है उससे आपको मुक्ति बिलेगे अदरवाइस डाक्टरों के पास जाओगे तो दवाया दे के आपको सुला देंगे और नहीं हो तो और डिप्रेशन का और मेंटल केस बना है राजा बन जाई एक उस दिन के लिए सोने चांदी के बरतनों में खाना खाईए तो निशित तोर पे डिप्रेशन दूर होगा सोमवार और पूर्णिमा की रात्री को चावल दूद मिश्री चंदन लकडी चनी ये जो चीनी आती शक्कर आती खीर सफेद वस्त चांदी ये त्यादी वस्तों का दान करना चीए और प्राते काल कच्चे दूद में सफेज चंदन को घिसकर मस्तक पर उसका तिलक लगाईए ये डिप्रेशन आपके आसपास फटकेगा भी नहीं तो सरल से उपाए अजमा के देखिएगा जैशी किष्णा अगर आप भी जानना चाते हैं अपनी समय्स्यां के समाधानना मसे तो आप भी हमें कौल कर सकते हैं अब हमें ई-मेल भी कर सकते हैं हमारा इमेल इडिया गुड लग टिप्स at thereatfirstindianews.com कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए खुछ रही अपना ख्याल रखिए नमस्कार